Welcome back friends, स्वागत है हमारे YouTube channel MK Art Hindi English में। और आज हम लोग एक कहानी को नरेट करने वाले हैं, यानी इस कहानी को पढ़ के आपको सुनाएंगे। जिनको इंग्लिश पढ़नी नहीं आती है वो कृपया इस पर विशेष ध्यान दें। जिनको अंग्रेजी से हिंदी बनानी नहीं आती है वो भी कृपया इस पर विशेष ध्यान दें। इन दोनों तरीक़ों से यानी आप रीडिंग करेंगे तब आपको पढ़ना भी आएगा और चीज़ों को समझना भी आएगा। हम एक एक शब्द की हिंदी बताएंगे ताकि आपको आसानी से चीज़ें समझ में आ जाएँ। चलिए बिना किसी देरी के वीडियो करते हैं शुरू। Let's get started. The sun and the wind. The sun का मतलब सूरज, एंड माने और, द विंड का मतलब हवा। हवा और सूरज की मुलाकात हुई, आपस में क्या बात हुई उस बात को समझेंगे सेंटेंस के माध्यम से और आपको सिखाने का प्रयास करेंगे कि सेंटेंस कैसे बोले जाते हैं, उनको बोलने के बाद उनका क्या अर्थ होता है, अर्थ भी समझना जरूरी है। वन डे, एक दिन, द सन जो सूरज था, एंड द विंड यानी जो हवा थी, मिट माने मिले, मिट का मतलब मिले, on the top hill, hill top यानी एक पहाड़ी के ऊपर। It was a beautiful morning, it माने यह, वॉज माने थी, ए माने एक, ब्यूटीफुल का मतलब सुंदर, मॉर्निंग का मतलब सुबह, एक सुंदर सुबह थी। The sun was shining, the sun माने सूरज, वॉज माने था, शाइनिंग माने चमक रहा, इन द स्काई आकाश में, सूरज तो था वो आकाश में चमक रहा था। कहाँ चमक रहा था? आकाश में। The cool wind was blowing gently, the cool का मतलब ठंडी, विंड का मतलब हवा, वॉज माने थी, ब्लोइंग का मतलब बह रही थी, जेंटली का मतलब बहुत प्यार से, जेंटली का मतलब बहुत प्यार से। अ मैन एक आदमी, वॉज माने था, वॉकिंग माने टहल रहा, डाउन द रोड सड़क पर, सड़क पर वो एक व्यक्ति टहल रहा था। ही वाज वेयरिंग जो पहने हुए था, ही माने वह, वॉज माने था, वेयरिंग का मतलब पहने हुए, ये माने एक कोट, यानी जो कोट होता है ना ठंड से बचने के लिए, वो पहने हुए था। The sun and the wind started talking, the sun Suraj, and the wind हवा, स्टार्ट का मतलब शुरू कर दिया, टॉकिंग का मतलब बात करना, दोनों ने बात करना शुरू कर दिया। Wind how are you, how माने कैसे, आर माने हो, यू माने तुम, तुम कैसे हो। सन यानी वो सूरज कहता है, I am fine मैं अच्छा हूँ, थैंक यू धन्यवाद। ऐसे ही तुम लोग आपस में बातें करते हैं ना, तो इन बातों को ध्यान रखेंगे। जिनको पढ़ना नहीं आता, जिनको समझ में नहीं आता, कृपया इसको विशेष रूप से अच्छे से देखें। I am fine thank you, how are you, तुम कैसे हो। विंड कहती है I am okay, let's have a bet today, let's have a bet today, आओ एक आज क्या करते हैं, let's have a bet today, आओ आज क्या करते हैं, एक बेट लगाते हैं। बेट का मतलब शर्त लगाते हैं। क्या शर्त लगाते हैं? डू यू सी, क्या तुम देख रहे हो, दैट माने कि, दैट माने वह, दैट दैट मीन्स वह, मैन माने आदमी, ऑन द रोड सड़क पर, उस आदमी को देख रहे हो सड़क पर। Let's see who can take off his coat. Who माने कौन, टेक ऑफ का मतलब उतार देता है, हिज माने उसका, कोट का मतलब वो जो उसका कोट यानी जो उसने लबादा पहन रखा था उसको कौन उतार सकता है, तुम या मैं, दोनों में से कोई कौन उतारेगा। चलिए आगे देखते हैं। कहानी बहुत इंटरेस्टिंग है बच्चों, अगर पढ़ोगे साथ में तो बहुत अच्छा लगेगा। सन आई एम रेडी, मैं तैयार हूँ। Let's see who is stronger. Sun सूरज कहता है आई एम रेडी, मैं तैयार हूँ। लेट्स सी देखते हैं, हु इज स्ट्रॉन्गर कौन मजबूत है। हु इज स्ट्रॉन्गर का मतलब कौन मजबूत है। आगे कहानी देखते हैं। The wind blew with all his might. The wind जो हवा थी, ब्लू का मतलब बही या बहना चालू कर दिया, विद ऑल हिज माइट अपनी पूरी ताकत से। Man how strong the wind is today. How माने कितनी स्ट्रॉन्ग का मतलब तेजी से, द विंड माने हवा, इज ब्लो ब्लोइंग या कह सकते हो टुडे यानी हवा जो है ब्लोइंग कर रही है, जो बह रही है वो बहुत तेज बह रही है। It is blowing my coat away. It's it is यह ब्लोइंग का मतलब बहा रही है, माई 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 मीन्स मेरा, कोट मेरा कोट जो है अवे का मतलब अब कोट अवे का मतलब मेरा जो कोट है वो बहा रही है, यानी कहने का मतलब कोट निकाल रही है। I must hold it tightly around myself. I must मुझे चाहिए, होल्ड माने पकड़ना, इट माने इसे, टाइटली का मतलब बहुत कस के या ताकत से, अराउंड माई सेल्फ अपने आप अपने चारों तरफ। The wind blew harder and harder but was unable to remove the man's coat. The wind जो हवा थी, ब्लू हार्डर एंड हार्डर, हवा जो थी वो तेज से और तेज हो गई, बट माने लेकिन, वॉज अनेबल यानी वो अनेबल का मतलब होता है असहाय हो जाना, कह सकते हो नाकाम हो जाना, टू रिमूव माने हटाने में, द मैंस कोट उस आदमी के कोट को हटाने में जो हवा थी वो असहाय हो गई। कैसी हो गई? असहाय हो गई। विंड डियर सन, प्रिय सन या कह सकते हो प्रिय सूरज, आई गिव अप मैं छोड़ती हूँ, मेरे बस की बात नहीं। I can not get his coat off. I can not मैं नहीं कर सकती हूँ, गेट अप गेट माने प्राप्त, हिज माने उसका, कोट ऑफ का मतलब बाहर, यानी उसका कोट नहीं हटा सकती हूँ मैं। Now let me try, now माने अब, लेट मी ट्राई का मतलब मुझे कोशिश करने दो। I will make him feel hotter and hotter. I am I will मैं करूँगा, मेक माने उसे, हिम माने उसे, फील माने महसूस कराऊंगा, हॉटर एंड हॉटर यानी उसे गर्मी से गर्मी दिलाने को कोशिश करूँगा। ये कौन कहता है? The sun shone brighter and brighter. तो सूरज जो था, शोन का मतलब चमकने लगा, ब्राइटर का मतलब चमक से भी ज़्यादा चमक, यानी ब्राइटर एंड ब्राइटर का मतलब हो गया चमक, चमक से भी ज़्यादा चमक, कहने का मतलब बहुत ज़्यादा चमकने लगा सूर्य। सूर्य की किरणें जो थीं वो बहुत तेज हो गईं। Man wiping his face, wiping का मतलब पोंछते हुए, हिज फेस अपने चेहरे को, I must take off my coat, I must मुझे चाहिए, टेक ऑफ का मतलब निकाल देना चाहिए, माई कोट अपने कोट को, मुझे अपने कोट को निकाल देना चाहिए, क्योंकि अब गर्मी उसे फील होने लगी थी, तो वो ये सोच रहा था कि कोट को अब हम निकाल दें। चलिए आगे देखते हैं कहानी को। कहानी बहुत इंटरेस्टिंग थी बच्चों, देखते हैं आगे। I can not bear the scorching heat of the sun. I can not, मैं नहीं कर सकता हूँ, बियर का मतलब होता है सहन करना, द स्क्रॉचिंग का मतलब बहुत गर्म, हीट, स्क्रॉचिंग का, स्क्रॉचिंग का मतलब होता है गर्म, हीट, गर्म, जो गर्म हवा है, बहुत गर्म हवा है, हीट ऑफ द सन यानी सूरज की, सूरज की जो गर्म हीट निकल रही है, स्कॉर्चिंग यानी बहुत गर्म हवा निकल रही है, मैं उसे बर्दाश्त नहीं कर सकता हूँ। Sun, dear wind I have won, dear wind प्रिय हवा, आई हैव वन मैं जीत गया, I have made him take off his coat, I have made मैंने उसे मजबूर कर दिया, हिम टेक माने निकालने के लिए, हिज माने टेक ऑफ का मतलब निकालने के लिए, हिज माने उसका कोट, उसके कोट को निकालने के लिए मैंने उसे मजबूर कर दिया। विंड, कॉन्ग्रेचुलेशंस डियर, आपको बहुत बहुत बधाइयाँ। You are indeed stronger than me, you माने तुम, आर माने हो, इंडीड का मतलब वास्तव में, स्ट्रॉन्गर माने मजबूत, देन मी माने मुझसे, तुम मुझसे बहुत मजबूत हो। Wind represents the outer force whereas the sun could make the person feel the heat inside. Wind represent, जो हवा होती है वो प्रेजेंट क्या करती है, द आउटर फोर्स, बाहरी दबाव डालती है, कहना मतलब बाहर से फोर्स लगाती है। वेयर एज द सन, जो सूरज होता है, कुड मेक बनाता है, द पर्सन यानी व्यक्ति को फील कराता है, फील का मतलब महसूस कराता है, द हीट इनसाइड यानी गर्मी अंदर, अंदर से गर्मी लगती है ना बच्चों, बाहर से तो गर्मी लगती नहीं, अंदर से गर्मी लगती है। हवा जो होती है वो बाहर से महसूस होती है, ठीक है। तो कहने का मतलब ये कहानी इसलिए आपको समझाने का प्रयास किया गया है कि परिस्थितियाँ जो होती हैं वो सभी के लिए समान नहीं होती हैं, कभी परिस्थितियाँ अनुकूल और कभी प्रतिकूल भी हो सकती हैं। चलिए, आपको कहानी अगर पसंद आई है, अगर आपको कहानी पसंद आई तो आप हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।